वरुण धवन जो इंडस्ट्री में controversy से दूर रहते हैं, इस बार उन्होंने पंगा ले लिया है। वरुण धवन ने सीधे सीधे ठाकरे सरकार से पंगा लिया है, महाराष्ट्र गवर्नमेंट पर तंज कसा है और कहा है कि किस तरीके से महाराष्ट्र गवर्नमेंट जिस हिसाब से कोविड के रूल्स एंड रेगुलेशंस बना रही है वो बहुत ही अजीब है। एक्चुअली वरुण धवन ने कल अपने सोशल मीडिया हैंडल से एक फ़ोटो शेयर की। ये फ़ोटो थी मुंबई के बांद्रा लिंक रोड की, जहां पर ट्रैफिक भरपूर था, सारी शॉप्स खुली हुई है, भीड़ भी पूरी है और ट्रैफिक भी बहुत है। इस फोटो को शेयर करते हुए वरुण धवन ने कहा कि जब सब कुछ खुल सकता है तो फिर थिएटर्स क्यों नहीं। जाहिर सी बात है, मुंबई में इस वक्त रेस्टोरेंट्स खुल चुके हैं, शॉप्स खुल चुके हैं, जिम, प्लेग्राउंड्स, पार्क्स सब खुल गए हैं, लेकिन थिएटर्स अभी तक नहीं खुले हैं। इसी कारण फिल्म बिजनेस को काफ़ी नुकसान हो रहा है। फिल्म बिजनेस जो कोविड में सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है, थिएटर्स बहुत सारे बंद हो गए हैं, जनता थिएटर में गई ही नहीं है। ऐसे में जब सब कुछ खुल सकता है तो फिर थिएटर्स क्यों नहीं खुल सकते, ये बात वरुण धवन ने कही। इतना कहकर वरुण ने सिर्फ क्वेश्चन मार्क लगा दिया, लेकिन कहीं ना कहीं ये बात क्लियर समझ में आती है कि वरुण धवन ये मैसेज कहाँ तक पहुंचाना चाहते हैं। वरुण धवन की ही तरह इंडस्ट्री के एक और डायरेक्टर है जिन्होंने ये सवाल उठाया है। उनका कहना है कि मुंबई में इस वक्त सब कुछ खुल चुका है, सब कुछ शुरू हो गया है, फिर थिएटर्स को शुरू करने में क्या तकलीफ है? जब एयरक्राफ्ट चल सकते हैं, लोग जहां पर पास-पास बैठते हैं और उसी तरीके का बंद माहौल होता है फ्लाइट में भी, तो फिर थिएटर्स में लोगों को पहुंचाने में क्या तकलीफ है? जाहिर सी बात है, फिल्म बिजनेस ने करोड़ों रुपए का नुकसान झेला है और अभी भी जब पूरी तरीके से थिएटर्स नहीं खुले हैं तो फिल्मों को नुकसान झेलना पड़ रहा है। अक्षय कुमार की फिल्म बेल बॉटम रिलीज तो हुई है, लेकिन लिमिटेड स्क्रीन्स पर ही रिलीज हुई है और इस कारण कलेक्शन जो है वो राई के बराबर हुआ है। जहां अक्षय कुमार, सलमान खान, आमिर खान इन जैसे स्टार्स की फिल्में पहले ही दिन 25 से 30 करोड़ रुपए कमा लेती है, वहीं अक्षय कुमार की बेल बॉटम फिल्म मुश्किल से 3 करोड़ भी नहीं कमा पाई है। तो जाहिर सी बात है, अच्छा खासा प्रभावित हो रहा है फिल्म सेक्टर और इसीलिए एक्टर्स, डायरेक्टर्स अब ये मुद्दा उठा रहे हैं कि जब मुंबई में सब कुछ खुल सकता है तो थिएटर्स क्यों नहीं।